है कि देखिए हम प्र glaze काश सकते हैं ने पढ़ने जाएं कि आपको गोली मार दी जाए चाहिए नहीं कि देखिए चाहिए आता है तो हम शुड इस्तिमाल किया जाता है दे शुड उसके बाद बी और अब का थर्ड फांब इस शुड की पैसे और रचना है इसे हम अंग्रिजियम बनाते हैं देखिए आपको गोली मार दी जानी चाहिए आपको यू शुड जानी के लिए बी गोली मारने के लिए शॉट यू शुड भी यू शुड बी शॉट देखिए फिर से एक बार चाहिए के लिए शुड का इस्तिमाल क्या आता है यह पैसिव सेंटेंस है शुड के बाद वर्ब का फर्स फॉर्म आता है लेकिन पैसिव में बी का फर्स फॉर्म भी और पैसिव में कहीं भी कभी वर्ब का थर्ड फॉर्म इ बी शॉट यू शुड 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 बी शॉट आपको फासी पर लटका देना चाहिए ये भी शुड का सेंटेंस है इसकी यू शुड के बाद भी बी के बाद वर्प का थर्ड फॉर्म यह जाना के लिए भी फांसी पर लटकाने के लिए हैंग्ड यू शुडबी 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 हैंग्ड आपका मोबाइल चुराया जा स अगर हिंदी सेंटेंस के अद में सकता है आता है तो हम कैन का इस्तिमाल करते हैं जानेके लिए भी का कभी बी और और बरृब का थड़ फ़ाउन देखिए आपका मोबाई चुराया जा सकता है यूर मोबाइल सकता है के लिए can जाने के लिए be चुराने का third form stolen यूर मोबाइल can be stolen उसे गरफतार किया जा सकता है यह भी can का sentence है यह sentence construction हाएगी can के बाद be और be के बाद verb का third form उसे he ये सफ्ताय के लिए can जाने के लिए be और गिरफतार करने का third form arrested he can be arrested he can be arrested he can be arrested he can be arrested बैठक बुलाई गई है यह है यह है यह present perfectence की sentence construction है present perfectence में have has और work का third form इस्ते माल कहा जाता है लेकिन पैसिवास में क्या बी का third form बिन और work का third form यानि पैसिवास के बाद बिन और work का third form देखिए बैटक के लिए a meeting a meeting a meeting है के लिए has गई के लिए a meeting has been बुलाने के लिए third form called a meeting has been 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 called अब ये वीडियो पॉस कीजिए और इन 500 sentence के और देखते हुए इन्हें अंग्रेजियों बनाने की कोशिश कीजिए आपकी कोशिश आपके मोबाइल में record कीजिए आपकी recording फिर से सुनिए फिर से कोशिश कीजिए जब तक आप fluently जैसे हम हिंदी बात करते हैं उस तरह से जब तक आप इन sentence को अंग्रेजियों बोल नहीं सकते हैं तब तक आपकी कोशिश आपको जारी रखने हैं पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस बार कोशिश करने के बाद फिर से ये वीडियो प्ले करना है और अगला पार देखना है देखिए मैं एक बार कोशिश करता हूँ इस तरह से आपको आपकी कोशिश जारी रखने है देखिए इससी पन्ने पर निशले इससे में और दो sentence हैं उन्हें भी हम आंग्रेजियों बनाते हैं देखिए बाइटक रद की गई है और सड़क चोड़ी हो गई है यह दो sentence के निशले हिससे में है उन्हें भी हम अंग्रेजियों बनाते हैं गई है यह प्रेजेंड पर्फेक्टेंस है यहीं रचना है हाँ हाँ बीन और वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ पर भी हाँ दोनों जगए यह sentence construction have has been और वर्ब का थर्ड फॉर्म कैसी वाइज कुछ यह है यह हाँ है उसके बाद बिन और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म मीटिंग रद की गई है देखिए the meeting has गई के लिए बिन और रद करने का थर्ड फॉर्म cancelled देखिए the meeting has been cancelled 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 सड़क चौड़ी हो गई यह भी प्रसेंट परफेक्टें से have has been और वर्ब का थर्ड फॉर्म पैस्यूफ चॉंस्ट्रक्शन the road has been widened widened यह चौड़ी हो गई है देखिए the road has been widened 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 इस तरह से आपको आपकी कोशिश जारी रखनी है देखिए इसके निचले से पर यह सभी संटेंस यहां पर अंग्रेजी में दिये हुए हैं लिखे हुए हैं निकला हमें अंग्रेजी नहीं पढ़ने हैं, हमें सिर्फ हिंदी के ऊवर देखती हुई हमारी कोशिच जारी रखने हैं, सिर्फ यहां पर अंग्रेजी हमारी सहयता के लिए है, हमारी जो किताब है, यह 448 पर नौली किताब है, इसके हर एक पन्ने को हम वीडियो फर्म में ट्रांसफर कर रहा हैं, इसलिए हमारे वीडियो देखते रहें, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, आपके जो भी दोस्त अंग्रेजी बोलना सीखना चाते हैं, उन्हें भी जान करें दीजिए, कि वो भी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो देखते रहें, धन्यवाद, थैंक्य झाल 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 झाल